तो किसान भाइयों, जो भी सरकार योजनाएँ चला रही है उसमें अब किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट यहाँ पर होने वाला है। हम आपको बता दें, यहाँ पर जो सबसे बड़ी पीएम की जो योजना है उसका नाम है PM Kisan Yojana. इससे किसानों के लिए उनके टाइम पे, फसल के टाइम पे उनको दो हज़ार रुपये की रकम यहाँ पर दे दी जाती है। ऐसा भी हो सकता है कि अब 2025 में उनको दो हज़ार रुपये की जगह चार हज़ार रुपये भी उनके बैंक खाते में यहाँ पर ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं। उसके बाद में किसान भाइयों, सारी योजनाओं को लेके जो है आपको मैं बताना चाहूँगा, PMKisanSammanNidhi योजना है या फिर आयुष्मान कार्ड योजना हो गई या फिर आपकी विश्वकर्मा योजना हो गई या फिर और जो योजनाएँ सरकार चला रही है, तो सभी योजनाओं में अब किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट यहाँ पर होने वाला है। और जिससे सीधा सीधा उनको डीबीटी के माध्यम से, आपको पता है जब से मोदी सरकार आ रही है, जब से आपको डीबीटी के माध्यम से आपका पैसा आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाता है। 10 जून 2024 को सत्रहवीं इंस्टॉलमेंट का ऐलान किया था, जबकि 18 जून 2024 को किसानों के खाते में उस पैसे को ट्रांसफ़र भी कर दिया गया है। तो यहाँ पर विश्व की सबसे बड़ी योजना डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र यानी डीबीटी के माध्यम से जो पैसा ट्रांसफ़र होता है, तो वो योजना है PM Kisan Yojana. इस योजना के तहत किसानों को सालाना छः
आज यहां से PMKisanSammanNidhi की एक और किस्त भेजी गई है। सिर्फ एक ही बटन दबाकर, एक ही क्लिक पर देश के करोड़ों किसानों के बैंक खाते में 16,000 करोड़ रुपए पहुंचे हैं।
हज़ार रुपये की रकम दी जाती है, वो भी दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्तें उनको यहाँ पर दे दी जाती हैं। अब तक किसानों को जो है वो सत्रह किस्त का पैसा उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो चुका है। यहाँ पर जो है वो पैसा सीधे उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिया गया है। अब यहाँ पर बात आती है कि विश्वकर्मा योजना के तहत उनको पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये कब तक मिलेगा, तो उसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। विश्वकर्मा योजना में भी किसानों को जो है यहाँ पर छब्बीस जनवरी 2024 को रिलीज की गई है विश्वकर्मा योजना। इसके तहत किसानों को जो एक किट है यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये का वाउचर और पाँच सौ रुपये पर मंथ भत्ते के रूप में भी आपको यहाँ पर मिल सकते हैं। तो यहाँ पर जो पैसा है वो आपको सब डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफ़र किया जाएगा। अगर आपने विश्वकर्मा योजना में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो जल्द से जल्द जाकर आप रजिस्ट्रेशन करा लें, अन्यथा आपको इस योजना का लाभ भी नहीं मिलेगा। ये जल्द ही आपको यहाँ पर मिलने वाली है। हम आपको बताना चाहेंगे विश्वकर्मा योजना के तहत तहत साथ साथ आपको PM Kisan Yojana का भी ख्याल रखना है, क्योंकि यहाँ पर अब आपको एक आईडी यानी किसान आईडी रजिस्ट्री आपको करा लेनी है। अगर आप यहाँ पर रजिस्ट्री नहीं कराते हैं तो आपको दिसंबर यानी दिसंबर 2024 तक आपको ये करानी ही करानी है कंप्लीट। अगर आप नहीं कराते हैं तो आपको PM KisanSammanNidhi योजना की जो राशि है वो आपको मिल रही है, वो उसका पैसा आपको नहीं दिया जाएगा। सच बात तो ये है, यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे, जब भी आप रजिस्ट्री नहीं कराते हैं, अपनी ज़मीन की रजिस्ट्री नहीं कराते हैं, तो आपको PM KisanSammanNidhi योजना का जो लाभ है उसका पैसा यहाँ पर आपको नहीं दिया जाएगा। रजिस्ट्री के लिए आपको जहाँ तहाँ कैंप भी लगाए जाएंगे और ये 8 जुलाई 2024 के बाद जो है कैंप लगना स्टार्ट हो जाएंगे और हर गांव में कृषि विभाग और लेखपाल को लेके जो है वो मीटिंग भी की जाएगी, जिससे किसानों से कुछ डॉक्यूमेंटों की रिक्वायरमेंट रहेगी। और इस फैमिली आईडी का मतलब यानी जो रजिस्ट्री है इसका मतलब है कि आपके पास कितनी ज़मीन है, उस प्रकार का एक कार्ड भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे आपको काफ़ी सारा यहाँ पर बेनिफिट भी होने वाला है। तो आप इसको ज़रूर करा लें, अन्यथा आपको इस योजना का लाभ बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि अगर हो सकता है कि आपको PM KisanSammanNidhi योजना में केवाईसी को भी लेके अपडेट है कि अगर आप केवाईसी नहीं कराते हैं तो भी आपको इसमें पैसा नहीं दिया जाएगा। काफ़ी सारे किसान भाइयों का कमेंट्स आ रहा था कि सर ये जो रजिस्ट्री है ये किसको करानी पड़ेगी, जिनको लाभ मिल रहा है उनको भी करानी है और जिनका लाभ नहीं मिल रहा है उनको भी करानी है। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, ये जो रजिस्ट्री है ये सभी किसान वालों भाई हैं उनके लिए अनिवार्य कर दी गई है। आपके ग्राम में आपकी ज़मीन है तो आपको अपनी रजिस्ट्री करानी ही करानी है, अन्यथा आपको अगर 17 इंस्टॉलमेंट मिल गई हैं तो अब 18वीं इंस्टॉलमेंट का पैसा यहाँ पर आपको बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा, क्योंकि रजिस्ट्री एम है तो उसको आपको करवानी ही पड़ेगी। तो यहाँ पे बहुत सारी योजनाएं हैं, उनका पैसा आपके बैंक खाते में जो है वो ट्रांसफ़र होने वाला है। और मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, PM Kisan Yojana का आप पैसा आपको बड़ा मुश्किलों से मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर सरकार काफ़ी बड़े-बड़े अपडेट लेके आने वाली है, जिससे आपको रजिस्ट्री भी करानी है और भी योजनाएं आने वाली है। हो सकता है कि आपको अब ई के वाई सी हर साल यहाँ पर प्रोवाइड करानी पड़े, जिससे आपको इस योजना का लाभ मिल सके। हम आपकी जानकारी के लिए बता दें किसान भाइयों, PM KisanSammanNidhi योजना में रजिस्ट्री और ई के वाई सी और लैंड सीडिंग और आधार सीडिंग, यानी जो रजिस्ट्री होगी वो आधार लैंड सीडिंग के थ्रू होगी। आपके पास कितनी ज़मीन है उसी को चढ़ाया जाएगा और अपडेट किया जाएगा, तभी आपको इस योजना का लाभ मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर फर्जीवाड़ा रोकने के लिए इस योजना का जो कार्ड है या रजिस्ट्री है उसको आपको करवानी ही पड़ेगी, तभी आपको पैसा मिलेगा। तो किसान भाइयों, काफ़ी बड़े-बड़े अपडेट यहाँ पर आ चुके हैं और जल्द से जल्द जाकर आप अपनी रजिस्ट्री करा लें। और मन में कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, जिससे हम आपकी यहाँ पर हेल्प बिल्कुल फ्री में करेंगे।
तो जैसे कि किसान भाइयों, अब किसानों के लिए क्रेडिट कार्ड यानी जो KisanCreditCard है केसीसी बनवाने के लिए लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। केंद्र सरकार ने बैंकों को सख्त आदेश दिया है कि आवेदन को 15 दिन के अंदर यानी दो हफ्ते के अंदर अंदर केसीसी बन जाए। केसीसी बनवाने के लिए गांव स्तर पर अभियान भी चलाया जा रहा है, जहां पर जाकर आप अपना जो केसीसी है उसको जाकर आप बनवा सकते हैं। यहाँ पे बड़ा अपडेट किसान भाइयों ये निकल कर आ रहा है। अभी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, बहुत भी अपडेट यहाँ पर आ चुके हैं, काफ़ी सारे अपडेट आए हैं। अभी मैं आपको और भी अपडेट के बारे में बता देता हूँ। इस योजना का लोकप्रिय रूप में यूपी में फ्री साइकिल योजना चल रही है। इस योजना के मध्य से पहले चरण में प्रदेश के लगभग चार लाख से अधिक श्रमिकों को मुफ्त में साइकिल प्रदान की जाएगी। इस हर श्रमिक को तीन हज़ार रुपये की सब्सिडी दी जाएगी और बाद में ये लक्ष्य पूरा हो जाएगा तो दूसरे चरण में भी पात्र किसानों को दिया जाएगा। अब यहाँ पर बात आती है विश्वकर्मा योजना की, तो विश्वकर्मा योजना में भी बड़ा लाभ आ चुका है। पहली किस्त का, का जो है वो एक लाख रुपए से और दूसरी किस्त दो लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा और इस सब लोन की सब्सिडी जो होगी वो पाँच परसेंट की ब्याज की दर पर जो है वो किसानों को लागू किया जाएगा और इस योजना के तहत जो है किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट भी होगा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं सिलाई मशीन के बारे में। तो प्रधानमंत्री जी NarendraModi द्वारा चलाई गई इस का जो लाभ है वो किसानों को यानी कमज़ोर महिलाओं को प्रदान किया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत पचास हज़ार रुपये की ज़रूरतमंद जो महिलाएं हैं उनको सिलाई मशीन उपलब्ध कराई जाएगी। उसके बाद में और भी योजनाएं निकल के आ रही हैं। आयुष्मान कार्ड को 2024, यदि आप आयुष्मान कार्ड बनवाना चाहते हैं तो आपको पचास हज़ार रुपये तक का मुफ्त इलाज दिया जाएगा और जिसमें खर्च है इस योजना के तहत जो है वो साठ प्रतिशत केंद्र सरकार और चालीस फीसदी जो राज्य सरकार उठाएगी और अपना आयुष्मान कार्ड में जाकर लिस्ट भी देख सकते हैं, जिसमें काफ़ी बड़ा जो है वो अपडेट यहाँ पर दे दिया गया है।